Hello my safety team, welcome back to safety skill channel. दोस्तों आज हम लोग Factories Act 1948 से जुड़ी हुई जो फर्स्ट चैप्टर है वो हम लोग कंप्लीट करेंगे। फैक्ट्री एक्ट से जुड़ी हुई और भी वीडियो मैंने इस चैनल पे अपलोड की हुई है। अगर आप इस चैनल पर चेक करेंगे तो Factories Act से रिलेटेड आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें वो सारी वीडियो ऐड ऐड की हुई है। ठीक है, I hope आप उसे ज़रूर देखें क्योंकि उसमें आपको multiple choice, history of factories act, basic of factories act, ये सारे ये सारे वीडियोस आपको उसमें मिलेंगे। ओके, तो दोस्तों आज हम लोग Chapter-1 से जुड़ी हुई जितनी भी पॉइंट्स हैं, जितने भी definitions हैं, वो सारे कवर करेंगे। एक वीडियो में ये सारे कवर करना आसान तो नहीं है, बट मैं कोशिश करूँगा कि इसी वीडियो में सारा कुछ कवर हो जाए और एक शॉर्ट एंड सॉलिड वीडियो बने। ओके, सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक फेसबुक और इंस्टाग्राम के Safety skill चैनल को फॉलो नहीं किया है तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। तुरंत फॉलो करें क्योंकि वहाँ पर इससे अलग कंटेंट मैं अपलोड करता रहता हूँ जिससे आपको रेगुलर लर्निंग मिलेंगी। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन हम लोग इस टॉपिक को देख लेते हैं। तो इससे पहले एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि Factories Act 1948 अभी लागू नहीं है, अभी कोई नई एक्ट लागू हो गई है। मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ऐसी कोई भी एक्ट अभी तक लागू नहीं हुई है, अभी भी 1948 ही चल रही है। ओके, the factories act 1948 जो चल रही थी वही चल रही है, अभी ऐसा नया कुछ आया नहीं है, आने वाला है, बट जब आएगा तो हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ओके, सो फोकस करते हैं अभी Chapter-1 में। तो Chapter-1 में क्या क्या कंटेंट्स हैं Factories Act से रिलेटेड वो हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट फर्स्ट पॉइंट में जो दिया हुआ है वो है short title, extent and commencement. Second है इंटरप्रिटेशन, जिसमें जो सेक्शन 2 है उसमें ए से लेकर आर तक छोटे छोटे definitions हैं। ठीक है, जिसे जैसे कि चाइल्ड किसे कहेंगे, टाइम डिले क्या है, प्राइम मूवर्स क्या है, अलग अलग definitions उसमें हम लोग देखेंगे ए से लेकर आर तक। थर्ड है reference to time of day. Fourth, power to declare different departments to be separate factories और two or more factories to be a single factory. Fifth, power to exempt during public emergency. Sixth, approval, licensing and registration of factories. Seventh, notice by occupier. Seven A, general duties of the occupier. Seven B, general duties of manufacturers etcetera as regards articles and substances for use in factories. तो दोस्तों हम लोग इसमें जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, definitions है, वो सारे कवर करेंगे। इससे अलावा अगर आपको कुछ कमेंट्स देखने हैं, जैसे जो Factories Act से रिलेटेड जो केस है उसमें क्या डिसीजन आए, क्या चेंजेस हुए, उसके लिए आप बुक फॉलो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको बहुत ही कम टाइम में कुछ क्वालिटी कंटेंट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। सबसे पहले इसमें क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो short title extend and commencement है, इस इस पॉइंट को मैंने पिछली वीडियो में ही कवर कर लिया है। तो इसमें जो दो चार लाइन ऐड की हुई है वो मैंने उस वीडियो में ऐड किया है, वो आप जरूर देखें, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो इस वीडियो में हम लोग सीधे स्टार्ट करते हैं। जो सेकंड पॉइंट है इंटरप्रिटेशन सेक्शन टू। तो फर्स्ट डेफिनेशन जो है वो है एडल्ट। एडल्ट हम लोग किसे कहेंगे? एडल्ट का मतलब होता है, जो कि Factories Act 1948 में लिखा हुआ है, same to same, adult means a person who has completed his eighteenth year of age. कोई भी इंसान जो अपना 18 साल उम्र का पार कर चुका है उसे हम लोग एडल्ट कहेंगे। Next adolescent. Adolescent means a person who has completed his fifteenth year of age but has not completed his eighteenth year. ऐसा इंसान जो अपना अपनी उम्र का 15 साल कंप्लीट कर चुका है बट 18 साल कंप्लीट नहीं किया है, उसे हम लोग एडोलेसेंट कहेंगे। ठीक है दोस्तों, नंबर याद रखिएगा क्योंकि नंबर में ही लोग फंस जाते हैं। ठीक है, क्योंकि बहुत ही नियर बाई का नंबर है, कोई 14 है, कोई 15 है, कोई 18 है, कोई 19 है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना होगा, लिख लेना होगा ताकि आप इसे अच्छे से याद कर सके। इसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आते हैं, ये इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं और अगर कहीं मीटिंग वगैरह हो तो रैंडमली ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Next child. Child means a person who has not completed his fifteenth year of age. जो भी लोग हैं जो 15 साल से छोटे हैं वो सारे क्या कहलाएंगे? Child. Next young person. Young, young person किसे कहेंगे? Young person means a person who is either a child और an adolescent. Okay, be clear, young person किसे कहेंगे? या तो वो चाइल्ड हो या फिर वो एडोलेसेंट हो। फाइन, आगे बढ़ते हैं। डे। डे किसे कहेंगे? डे मतलब दिन के बारे में बात हो रही है। Day means a period of 24 hours beginning at midnight. रात के 12 बजे से जो समय स्टार्ट होता है और 24 घंटे जो चलता है उसे हम लोग डे कहेंगे। ये डिफाइंड करना, ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब कोई केस होता है, कुछ, कुछ कॉन्ट्रडिक्शन होती है तो ये सब, ये सारे चीज़, ये सारे टर्म्स हमें मतलब कोर्ट में ये सामने रखे जाते हैं, इसी बेस पे फिर डिसीजन लिया जाता है। नेक्स्ट वीक। वीक किसे कहेंगे हम लोग? Week means a period of seven days beginning at midnight on Saturday night. Okay, ये ध्यान रखने वाली चीज़ है। ओके, सैटरडे नाइट के मिडनाइट से जो स्टार्ट होता है उसे हम लोग वीक कहते हैं। Next calendar year. Calendar year कैसे कहेंगे, किसे कहेंगे? Calendar year means the period of 12 months beginning with the first day of January in any year. ये बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट पावर। पावर किसे कहेंगे? पावर मीन्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी और any other form of energy which is mechanically transmitted and is not generated by human और एनिमल एजेंसी। ठीक है, जैसे हम लोग जनरली घर में कहते हैं कि लाइन चला गया, तो लाइन जाने का मतलब क्या है कि पावर चला गया। Okay, power means electrical energy. कहीं भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का बात हो रहा हो तो हम लोग पावर कहेंगे। ओके, Next, prime movers. Prime movers कैसे कहते हैं? Prime movers means any engine, motor और other appliance which generates और otherwise provides power. Okay, very simple. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मेरा मकसद ये है कि मैं आपके लिए कुछ क्वालिटी वीडियो लाऊं जिसे देखकर आप कुछ क्वालिटीज़ लर्निंग ले सकें। ओके, क्योंकि आप अपना यहाँ वैल्यूएबल टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो मैं सोचता हूँ कि कम से कम समय में आपको क्या ज़्यादा से ज़्यादा दे सकूँ। ओके, तो वीडियो पे बने रहें, बिना स्किप किए हर पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा, तभी आपको समझ आएगा। नेक्स्ट, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, सेक्शन 2 के सेक्शन भी आपको याद रखने हैं क्योंकि ये भी पूछे जाते हैं कि किस सेक्शन में क्या डिफाइन किया हुआ है। सो सेक्शन 2 के में मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस डिफाइन किया गया है, तो इसका क्या मतलब है? First point, making, altering, repairing, ornamenting, finishing, packing, oiling, washing, cleaning, breaking up, demolishing और otherwise otherwise treating or adapting any article or substance with a view to its use, sale, transport, delivery और डिस्पोजल। ओके, ये सारे टर्म, ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन से टर्म इसमें आ रहे हैं। ठीक है, किसी भी चीज़ को बनाना, उसको अल्टर करना, उसको रिपेयर करना, ऑर्नामेंटिंग करना, फिनिशिंग कर देना किसी भी चीज़ को, पैकिंग करना, ऑयलिंग करना, वॉशिंग करना, क्लीनिंग करना, ये सारे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हैं। Okay, next second point, pumping oil, water, sewage और any other substance. Third, generating, transforming और ट्रांसमिटिंग पावर, ये क्या है? मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है ये सब। Fourth, composing types of printing, printing by letter press, lithography, photogravure और अदर सिमिलर प्रोसेस और बुक बाइंडिंग, ये सारे क्या है? Manufacturing process. Fifth, constructing, reconstructing, repairing, refitting, finishing और ब्रेकिंग अप शिप्स और वेसल्स। लास्ट, प्रिजर्विंग और storing any article in cold storage. तो ये जो भी डिफाइन किए हुए हैं इस पेज में, ये सारे कुछ किस में आएंगे? मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में। ओके, किसी भी कंपनी में ये सारे काम, मतलब इसमें से कोई भी एक काम हो रहा है तो वो कहलाएगा कि यहाँ पे कुछ मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है। ओके, नेक्स्ट सेक्शन 2L, इसमें क्या डिफाइन किया गया है? Worker. Who is worker? Worker किससे बोलेंगे हम लोग? So worker means a person employed directly और बाय और थ्रू एनी एजेंसी। ओके, एजेंसी कहने का मतलब है वेंडर, कॉन्ट्रैक्टर, थर्ड पार्टी। ओके, या तो वो डायरेक्टली एम्प्लॉयड हो या इनडायरेक्टली एम्प्लॉयड हो, वो वर्कर कहलाएगा। सेकंड पॉइंट, विथ और without knowledge of the principal employer. Principal employer के नॉलेज में अगर नहीं भी है और वो कहाँ काम कर रहा है तो वो वर्कर ही कहलाएगा, whether for remuneration और not. Next, in any manufacturing process. Next, in cleaning any part of the machinery और premises used for the manufacturing process. Next, in any other kind of work incidental to और connected with the manufacturing process और but does not include any member of the armed forces of the union.
ओके, तो ये वर्कर ये सारे काम में जो भी काम कर रहे हैं उसे वर्कर कहेंगे। और लास्ट टाइम क्या लिखा है कि अगर वो आर्म्ड फोर्सेस में काम कर रहा है तो वो वर्कर नहीं कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट है सेक्शन टू एम, लास्ट में आप देख रहे होंगे, जिसमें फैक्ट्री डिफाइन किया गया कि व्हाट इज़ फैक्ट्री, फैक्ट्री हम लोग किसे कहेंगे। तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप उसे देख सकते हैं इस वीडियो के बाद। आगे बढ़ते हैं section two N. Section two N define करता है हु इज़ ऑक्यूपायर। ऑक्यूपायर हम लोग किसे कहेंगे, सिंपल वर्ड में कहें तो किसी भी कंपनी के मालिक को हम लोग ऑक्यूपायर कहते हैं, ठीक है। So occupier of a factory means the person who has ultimate control over the affairs of the factory. Second, in the case of a firm or other association of individuals, any one of the individual partners or members thereof shall be deemed to be the occupier. Next, in the case of a company, any one of the directors shall be deemed to be the occupier. अगर बहुत बड़ी कंपनी है जिसमें जिस कम-, मालिक की बहुत सारी कंपनी होती है, तो वो हर जगह तो हर, अ, ऑक्यूपायर नहीं कहलाएगा, तो उस कंपनी में जो वो डायरेक्टर हायर करता है वो डायरेक्टर को ही वहाँ का ऑक्यूपायर कहा जाता है। Okay, next, in the case of factory owned और controlled by the central government और any state government और any local authority, the person appointed to manage the affairs of the factory government shall be deemed to be the occupier. Okay, in case of factory owned और controlled by the central government और एनी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, अगर कोई कंपनी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में चल रहा हो और any local authority, the person appointed to manage the affairs of the factory government shall be deemed to be the occupier. वहाँ के लिए हायर करेगी जो डायरेक्टर होंगे उसे हम लोग क्या कहेंगे, ऑक्यूपायर कहेंगे। Okay, next is reference to time of the day. Third point में कहने का मतलब ये है कि हम लोग जो दिन का समय है उसे कैसे डिफाइन करेंगे। Okay, in the act reference to the time of day are reference to Indian standard time being five and a half hours ahead of Greenwich mean time, G M T जिसे शॉर्ट में हम लोग कहते हैं। आपने देखा होगा जब आप घड़ी का टाइम चेंज कर रहे होंगे तो वहाँ पे लिखा आता है G M T five point three zero, G M T five point three zero, ये तो कई बार चार पाँच बार लिखा होता है, तो वहाँ से आप इस चीज़ को रिलेट कर सकते हैं। ठीक, ओके, तो इसमें ये कहा गया है कि किसी भी स्टेट का टाइम ऑफ डे क्या कहलाएगा और वो किन बातों पर डिपेंड करता है। So provided that for any area in which Indian standard time is not ordinarily observed, the state government may make rules. अगर किसी स्टेट में ऐसा है कि वहाँ पे जो स्टैंडर्ड टाइम है वो उसे थोड़ा अलग वहाँ पे टाइम, अ, चल रहा है, तो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो डिसीजन ले सकती है किस टाइम से किस टाइम तक का हम लोग, हाँ, अ, किस टाइम से किस टाइम को हम लोग डे काउंट करेंगे। ओके, सो ए जिस पर डिपेंड करेगा। First specifying the area, second defining the local mean time ordinarily observed therein, and the last one permitting such time to be observed in all or any of the factories situated in the area. Okay, तो इन तीन बातों पर डिपेंड करेगा कि वहाँ पे हम लोग कौन सा टाइम, डे का जो टाइम वो फॉलो करें। कहने का मतलब कि वो हमारा वर्किंग टाइम के बारे में बात हो रहा है। Okay, so next fourth, power to declare different departments to be separate factories और two or more factories to be a single factory. तो फोर्थ में क्या बोला गया है कि जब अलग अलग डिपार्टमेंट है उसे हम लोग एक करना चाह रहे हैं तो वो किस सेक्शन में आएगा, फोर में आएगा। अगर मान लीजिए कि दो और उससे ज़्यादा कंपनी है उसे हम लोग मर्ज करना चाह रहे हैं, एक में करना चाह रहे हैं, तो उसका क्या रूल है और क्या एक्ट में उसके बारे में प्रावधान है वो यहाँ पर डिस्कस किया गया है फोर में। The state government may on its own और on an application made by an occupier second direct that different departments or branches of a factory shall be treated as separate factories or two or more factories shall be treated as a single factory. ये पॉइंट जो है क्लियर कट ऑक्यूपायर को ये पावर देती है कि आप डिफरेंट डिपार्टमेंट को एक फैक्ट्री में मर्ज कर सकते हैं, ओके, या फिर टू और मोर फैक्ट्रीज को आप एक फैक्ट्री में मर्ज कर सकते हैं। ये ऑक्यूपायर को पावर दिया जाता है। Okay, next fifth point, power to exempt during public emergency. इस पर ध्यान दीजिएगा। In case of public emergency the state government में, स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी पब्लिक इमरजेंसी में, exempt any factory from all or any of the provisions of this act. Exemption दे सकती है, एग्जेम्पशन के बारे में बात हो रहा है। For such period and subject to such conditions as it may think fit. Condition के ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरह और क्या एग्जेम्पशन दिया जाए। No such notification shall be made for a period exceeding three months at a time. अगर कुछ एग्जेम्पशन दिया जा रहा है तो उसका जो मैक्सिमम टाइम पीरियड होगा वो थ्री मंथ का होगा, उससे ज़्यादा का एग्जेम्पशन नहीं दिया जा सकता है। ठीक है, तो जैसे आ, हम लोग कंसिडर कर सकते हैं नियर अभी जो हाल ही में आया था कोविड नाइन्टीन का जो पब्लिक इमरजेंसी आया था, जिस जिसमें हर स्टेट की जो गवर्नमेंट है वो अपने अकॉर्डिंग डिसीजन ले रही थी, वहाँ का क्या सिचुएशन है, क्या कंडीशन है, उसके अकॉर्डिंग स्टेट गवर्नमेंट हर कंपनीज़ को एग्जेम्पशन दे रही थी। ठीक है, तो इस उस कोविड से आप रिलेट कर सकते हैं इस चीज़ को समझने के लिए। ओके, अब इसमें क्या एग्जेम्पशन नहीं दिया जा सकता है ये ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, ये समझ लेना ज़रूरी है। Section 67 can not be exempted in any case. तो सेक्शन 67 क्या बोलता है, provision of employment of young children. किसी भी कंडीशन में जो ये कंडीशन है कि यंग चिल्ड्रन वहाँ पर काम नहीं करेंगे, इसके लिए कोई भी एग्जेम्पशन ना दिया जाए। ओके, इसे हमेशा ध्यान में रखना है।
सिक्स्थ, सिक्स्थ पॉइंट है फर्स्ट चैप्टर का, approval, licensing and registration of factories. तो ये क्या बोलती है? Making application to the government if on an application for permission accompanied by the plans and specifications required by the rules sent to the state government और chief inspectors by registered post. ठीक है, कि लाइसेंसिंग का जो प्रोसेस है, कंपनी के रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो कैसे करना है, स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू होगी। ठीक है, जो चीफ इंस्पेक्टर है या स्टेट गवर्नमेंट है उसे बाई पोस्ट, रजिस्टर्ड पोस्ट हमें एप्लीकेशन भेजना है। ओके, कौन भेजेगा? Occupier. And no order is communicated to the applicant within 3 months from the date on which it is so sent. The permission shall be deemed to have been granted. If the application is rejected, appeal can be made to the government within 30 days of the date of such rejection. Okay, अगर मान लीजिए ग्रांट हो गया तो ठीक है, अगर मान लीजिए ग्रांट नहीं हुआ तो 30 डेज के अंदर फिर से अप्लाई करना है। ओके, और कौन सा फॉर्म फिल होता है इसके लिए? Form 1 to be filled. Okay, next 7 point, notice by occupier. Very important question. The occupier shall at least 15 days before he begins to occupy or use any premises as factory send a notice to the chief inspector containing. अगर कोई एरिया को occupier as a factory use करना चाहता है तो उसका क्या प्रोविजन है कि at least 15 days before he begins to occupy, जब वो किसी एरिया को ऑक्यूपाई करने जा रहा है उसके 15 दिन पहले चीफ इंस्पेक्टर को इन्फॉर्म करना है। तो उसमें क्या क्या रहेगा details? The name and situation of the factory, the name and address of the occupier, the name and address of the owner of the premises, the address to which communications relating to the factory may be sent, next the nature of the manufacturing process, next the total rated horsepower installed or to be installed in the factory, the name of the manager of the factory for the purpose of this act, the number of workers likely to be employed in the factory, such other particulars as may be prescribed. तो ये सारे डिटेल्स के साथ उन्हें 15 दिन पहले चीफ इंस्पेक्टर के पास भेजना है। ओके, तो ये किस में आता है? नोटिस बाय ऑक्यूपायर में आता है। Okay, next seventh A, general duties of the occupier. जो ऑक्यूपायर है, जो कंपनी का मालिक है, उनकी जनरल ड्यूटीज़ क्या है? ओके, जनरल ड्यूटीज़ कहने का मतलब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बात हो रही है। Occupier shall ensure the health, safety and welfare of all workers. Employees के हेल्थ, Safety एंड वेलफेयर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? Directly occupier. While they are at work in the factory. जब भी वर्कर्स कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं या फिर एम्प्लॉय काम कर रहे हैं तो जितने देर काम कर रहे हैं उतने देर के लिए उनके हेल्थ, Safety और वेलफेयर के लिए ऑक्यूपायर रिस्पॉन्सिबल है। Next, every occupier shall prepare a written statement of his general policy with respect to the health and safety of the workers. Her occupier को वर्कर्स के हेल्थ एंड Safety को इंश्योर करने के लिए पॉलिसी बनाना ज़रूरी है। ये किस में लिखा हुआ है? ये सेवन ए में लिखा हुआ है। Last, bring such statement and any revision thereof to the notice of all the workers. उसमें टाइम टू टाइम अगर कुछ रिवीजन वगैरह होता है, कुछ स्टेटमेंट आते हैं, तो सभी वर्कर्स को इन्फॉर्म करना भी ज़रूरी है। ओके दोस्तों, तो अभी हम लोग ये Factories act का जो फर्स्ट चैप्टर है वो सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर इसके बावजूद आपके मन में कोई डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका आंसर करने की कोशिश करूँगा। ओके, वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी ये नॉलेज मिल सके और वो भी कुछ क्वालिटी लर्निंग ले सकें। ओके, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा लें, तभी आपको इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके मोबाइल पर मिलेंगे। Okay, thanks for watching.